बिहार में ज़मीन का सर्वे शुरू है और अभी आपके पास डॉक्यूमेंट होना बहुत ही ज़रूरी है। सो हम इस वीडियो में जानेंगे कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपके पास होना चाहिए और पाँच छः पॉइंट है जिनको इस वीडियो में हम जानेंगे। अलग-अलग टाइप का ज़मीन होता है तो कैसे सर्वे हो पाएगा। सबसे पहला पॉइंट यहाँ से हम देखते हैं। सबसे पहला पॉइंट में है किसी रैयत द्वारा भूमि का क्रय किया गया है और दखल कब्जा भी है किंतु जमाबंदी कायम नहीं है तो क्या होगा। मेरे कहने का मतलब है कि आपने आ, किसी से ज़मीन रजिस्ट्री करवा लिया और करवाने के बाद आपने म्यूटेशन के लिए ऑनलाइन नहीं किया, आपका म्यूटेशन हुआ ही नहीं। म्यूटेशन कहने का मतलब कि आपका दाखिल खारिज हुआ ही नहीं और आपके नाम से ना ही कोई जमाबंदी बना, सो उस कंडीशन में क्या होगा, आपके नाम से खाता खुलेगा, सर्वे होगा या नहीं होगा, सारी जानकारी हम देखेंगे। पहले छह पॉइंट जान लेते हैं, उसके बारे में सबका इस सब का जवाब हम आपको देंगे। उसके बाद सेकेंड पॉइंट आता है, पूर्व में खतियान का रकबा नक्शा के रकबा से भिन्न रहने की स्थिति में कौन सा रकबा का खाता खुलेगा। मेरे कहने का मतलब है कि आ, जो अभी खतियान और नक्शा चल रहा है, तो मान लीजिए खतियान में दस डिसमिल जमीन है, जबकि वही जमीन नक्शा में ग्यारह डिसमिल है, वैल्यू किसका होगा और कौन सा जो है रकबा मान्य होगा सर्वे के लिए। ठीक है, पहला बात हम आपको बता दें कि ये बात आपको भी बढ़िया से पता है, जब भी आ, कोई चीज़ का मैटर उखड़ता है ज़मीन का तो वैल्यू नक्शा का ही होता है और सर्वे में भी ऐसा ही हो रहा है, जो वैल्यू है नक्शा का ही है। आपका जो ज़मीन है नक्शा के आधार पर खतियान तैयार किया जाएगा। सो डोंट वरी, आपका जितना भी खतियान है कम बेस उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। नक्शा में अगर ज़्यादा है तो ज़्यादा ही बनेगा अब नया सर्वे में। तो आपने ये समझ लिया। चलिए तीसरे पॉइंट के बारे में हम जान लेते हैं। तीसरा पॉइंट है, किसी व्यक्ति द्वारा जाली कागजात के आधार पर दूसरे दूसरे व्यक्ति के जमीन पर दावा करने की स्थिति में क्या होगा। जैसे यहाँ पर समझने वाली बात है, मान लीजिए आपका प्रॉपर जमीन है और उसी जमीन को किसी अन्य व्यक्ति द्वारा जो डुप्लीकेट पेपर बना करके आपके ज़मीन पर अगर दावा कर रहे हैं कि नहीं ये मेरा ज़मीन है और मेरे ही नाम से सर्वे होना चाहिए, मेरे ही नाम से खतियान खुलना चाहिए, उस कंडीशन में क्या होगा इसके बारे में भी हम वीडियो के लास्ट में, यानी कि पहले हम पॉइंट जान लेते हैं, उसके बारे में सारी जानकारी हम देखेंगे। पहले हम सारी पॉइंट को समझ लेते हैं, तो इसके बारे में हम समझेंगे। उसके बाद अगला जो पॉइंट है, किसी अंचल के कर्मचारी द्वारा अगर फर्जी तरीके से जमीन का जमीन की बंदोबस्त कर दी गई हो तो क्या करेंगे और क्या इसका सॉल्यूशन है, इसके बारे में भी हम समझेंगे, ठीक है। उसके बाद अगला जो पॉइंट है, अगला पॉइंट है, खतियान में आ, किसी अन्य व्यक्ति का नाम हो किंतु कब्जाधारी उसकी वंशावली से भिन्न हो और उसके द्वारा बताया जाए कि उक्त भूमि उसके पूर्वजों को नीलामी से प्राप्त हुई है, परंतु नीलामी के कागजात इसके पास से उपलब्ध नहीं है, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा। चलिए अब हम सारी जानकारी को स्टेप बाय स्टेप समझ लेते हैं। पहला जानकारी जो था, पहले हम यहाँ से आते हैं। चलिए यहाँ पर पहला जो जानकारी था, किसी रैयत द्वारा भूमि का क्रय किया गया हो, इसके बारे में देखिए यहाँ पर आ, कई सारा नियम लागू किया गया है कि मान लीजिए आपने किसी से जमीन ले लिया, ठीक है, आपने म्यूटेशन नहीं कराया तो फिर ठीक है, आपके पास से जमीन दखल कब्जा है फिर भी ठीक है। लेकिन अगर आ, कोई व्यक्ति इसमें आपत्ति नहीं करता है, यानी कि कोई व्यक्ति आपत्ति नहीं करता है, जिनके नाम से आ, जो खतियान होगा या जिनसे आपने जमीन लिए है उनका भी इस पर कोई आपत्ति नहीं होगा, उस कंडीशन में आपके नाम से सर्वे बना दिया जाएगा। विदाउट रसीद का भी आपके नाम से सर्वे बनाया जाएगा। लेकिन मान लीजिए आपके पास उसका केवाला भी है और आप जमीन दखल कब्जा भी है, लेकिन कोई उस पर आपत्ति अगर कर देता है <clears throat> कि नहीं ये आ, जो ज़मीन है आ, मेरा है, कोई खतियान दिखाता है या कोई रजिस्ट्री का केवाला दिखाता है, तो उस कंडीशन में फिर आपका सर्वे नहीं किया जाएगा। उसके लिए फिर आपको डीसीएलआर के पास जाना होगा, वहां पर आवेदन करना होगा।
और करने के बाद वहाँ से जो फैसला आता है उसके पश्चात ही कोई निर्णय लिया जाएगा। तो यहाँ पर समझने वाली बात है कि अगर आपके पास रसीद वगैरह नहीं है तो भी सर्वे हो सकता है, बशर्ते उस पर कोई मैटर नहीं होना चाहिए, कोई ज़मीन पे केस वगैरह नहीं होना चाहिए, कोई लफड़ा नहीं होना चाहिए, तो आप आसानी से करवा सकते हैं। चलिए अब हम अगला पॉइंट को हम समझ लेते हैं। पूर्व के खतियान का रकबा और नक्शा के रकबा में भिन्न है, तो आ, कौन सा रकबा मान्य होगा? देखिए, आप अभी अगर रजिस्ट्री कराने जाते हैं तो आपको पता होगा जो वैल्यू होता है नक्शा का ही होता है, खतियान का नहीं कभी वैल्यू हुआ है और नहीं होगा, क्योंकि जो जमीन असली मापने का है वो नक्शा से ही मापा जाता है और उसी के आधार पर जमीन का वैल्यू होता है। सो आपको बता दें कि अब जो नया तैयार किया जाएगा खतियान, ये नक्शा के आधार पे किया जाएगा। अगर नक्शा में मान लीजिए ग्यारह डिसमिल है और खतियान में दस, तो नक्शा से ही ग्यारह का ही खुलने वाला है। सो आप यहाँ से आ, सारी जानकारी देखेंगे और जो भी सही जानकारी होता है हमेशा हम बताने का प्रयास करते हैं। और भी चार पॉइंट है जिसके बारे में हम देख रहे हैं, और उससे पहले हम आपको बता दें कि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए अब अगला पॉइंट के बारे में जान लेते हैं। किसी व्यक्ति द्वारा जाली कागजात के आधार पर दूसरे व्यक्ति का जमीन पर दावा करने की स्थिति में क्या होगा? देखिए, इसमें कई सारा पॉइंट है। आ, पहला पॉइंट है कि मान लीजिए किसी व्यक्ति ने आपके जमीन पर कोई फर्जी पेपर लेके पहुंचा और बोला कि नहीं ये मेरा जमीन है और मेरे नाम से सर्वे किया जाए। देखिए, उस कंडीशन में होगा कि, कि उनके नाम से सर्वे नहीं किया जाएगा, सर्वे नहीं किया जाएगा उनके नाम से, क्योंकि क्योंकि आपने आ, उस जमीन का पेपर अगर आपके पास होगा तो विवाद हो जाएगा दोनों आदमी में, तो सर्वे नहीं किया जाएगा, उसको डीसीएलआर के पास मैटर लेके जाना पड़ेगा, जब तक कोई सोल्यूशन नहीं निकलता है नहीं होगा। सेकेंड बात, वही व्यक्ति आ, किसी वैसे जमीन पे पेपर लेके जाता है जिस जमीन को कोई नहीं जोत रहा है, ऐसे ही पड़ा हुआ है, तो उससे जमीन का सर्वे उनके नाम से किया जाएगा। अगर कोई आपत्ति नहीं होता है तो उनके नाम से प्रॉपर बनाया जाएगा, इसका हम गारंटी देते हैं।
तो यहाँ पर देखने वाली बात है कि आ, कोई अगर फर्जी पेपर भी लाता है लेकिन कोई अगर ज़मीन पे आपत्ति नहीं होता है तो उनके नाम से बनाया जाएगा। ठीक है, चलिए अब अगला पॉइंट हम जान लेते हैं। किसी अंचल के कर्मचारी द्वारा अगर फर्जी तरीके से ज़मीन का बंदोबस्त कर दी गई हो तो क्या करेंगे। देखिए हमने आ, कई सारा वीडियो बनाया था जिसमें आपको बताए थे, लेकिन हम आपको बता दें कि किसी अंचल के अधिकारी द्वारा अगर ऐसा किया गया हो तो उसमें आ, कई अलग-अलग बंदोबस्ती होती है। पहला होती है कि आपने किसी बिहार सरकार ज़मीन को बंदोबस्ती कराया है, और दूसरा होता है कि आपने किसी रैयती ज़मीन का बंदोबस्ती करा लिया है। तो इसमें अलग-अलग होता है। जैसे आपने किसी बिहार सरकार ज़मीन का बंदोबस्ती करा लिया है और फर्जी तरीका से बंदोबस्ती है, जो है आपका जो बंदोबस्ती बनाया गया है सही नहीं है, गलत है, उस कंडीशन में होगा कि आपके नाम से जब सर्वे होगा दखल कब्जा तो जनाया जाएगा, लेकिन आपके नाम से सर्वे प्रॉपर नहीं किया जाएगा, जो है बिहार सरकार के नाम से ही रह जाएगा, सिर्फ आपका नाम दखल कब्जा में ही जनाया जाएगा। सो फाइनल हो गया। और यहाँ पर अब हम समझते हैं एक सी बात और हो, जो जमीन रैयती है तो उसमें अगर रैयती का कोई आपत्ति न हो तो आपके नाम से सर्वे किया जाएगा। अगर जिनका ज़मीन है उस पर आपत्ति जताता है तो फिर आपके नाम से सर्वे कभी भी नहीं किया जाएगा, ये बात आप ध्यान रखिएगा। हाँ, आपके नाम से दखल कब्जा बना दिया जाएगा लेकिन सर्वे आपके नाम से नहीं किया जाएगा। और इसमें भी एक कंडीशन है, मान लीजिए आपके नाम से बंदोबस्ती है आपके पिताजी के नाम से, और आपके पिताजी जो है मान लीजिए चार दो तीन भाई हैं, तो आपने अपने में ज़मीन को तो डिवाइड कर लिया है, और डिवाइड करने के बाद क्या आपके नाम से प्रॉपर सर्वे बनाया जाएगा चारों के नाम से या आपके पिताजी के नाम से रहेगा? तो हम आपको बता दें कि जितना भी भाई है सभी के नाम से बराबरी बराबरी का हिस्सा में सर्वे बनाया जाएगा, अगर कोई आपत्ति ना हो तो। सो आ, इसके बारे में मैंने बंदोबस्ती के बारे में आपको सारी जानकारी दे दी है। चलिए अब हम अगला जो पॉइंट है उसके बारे में समझते हैं। अगर वही बंदोबस्ती अगर आ, सही होगा उस कंडीशन में आपके नाम से सर्वे किया जाएगा, कोई परेशानी नहीं होने वाली।
खतियानी में किसी अन्य व्यक्ति का नाम हो किंतु कब्जाधारी उसकी वंशावली से भिन्न हो, उसके द्वारा बताया जाए कि उक्त भूमि उसके पूर्वजों को नीलामी में मिली है, जो मैंने आपको पहले भी बताया था। तो देखिए यहाँ पर आ, कुछ कंडीशन रखी गई है। पहला बात कि अगर आप दावा कर रहे हैं कि मेरे पूर्वज का भूमि है और इसमें मेरा ही अधिकार है, तो आपके पास आ, साबित करने के लिए कोई सबूत होना चाहिए। जैसे कि आपका वंशावली में नाम मैच करना चाहिए, आपका पूर्वज साबित होना चाहिए, और आपका अगर पूर्वज साबित नहीं होता है उस कंडीशन में उस जमीन का बिहार सरकार के नाम से खाता खोला जाएगा और यही सब जमीन जो है बिहार सरकार बन जाती है। सो मैंने आपको आ, सारी जानकारी बता दी है, जहां तक मुझे नॉलेज था मैंने सारी जानकारी आपको बताने का प्रयास।